नमस्कार मित्रों, आइए सुनते हैं रूसी लेखक लेव तोस्तोई की कहानी प्रेम में परमेश्वर, जिसका अनुवात किया है मुन्सी प्रेम चंजी ने किसी गाउं में मूरत नाम का एक बनिया रहता था, सडक पर उसकी छोटी सी दुकान थी, वहां रहते उसे बहुत काल हो चुका था, इसलिए वहां के सम निवासियों को भली भाती जानता था, वहां बड़ा सदाचारी, सत्यवक्ता, व्यभारिक और सुसील था, जो बात कहता उसे जरूर पूरा करता, कभी धेले भर भी कम न तुलता, और न गही तेल मिला कर बेचता, चीज अच्छी न होती, तो ग्राहक से साफ साफ कह देता, धोखा न देता था, चाउथे पन में वहां भगवत भजन का प्रेमी हो गया, उसके और बालक तो पहले ही मर चुके थे अंत में तीन साल का बालक छोड़कर उसकी इस्त्री भी जाती रही, पहले तो मूरत ने सोचा, इसे ननिहाल भिजदू, पर फिर उसे बालक से प्रेम हो गया, वह स्वयम उसका पालन करने लगा, उसके जीवन का अधार अव यही बालक था, इसी के लिए वह रात दिन काम क किया करता था, लेकिन सायद संतान का सुख उसके भाग में लिखा ही ना था, पल पला कर बीश वर्ष की अवस्था में यह बालक भी यमलोक को सिधार गया, अब मूरत के सोख की कोई सीमा ना थी, उसका विश्वास हिल गया, सदय उपर मात्मा की निंदा कर वह कहा करता था कि परमेश्वर बड़ा निर्दई और अन्याई, मारना भूढे को चाहिए था, मार डाला यूबक को, यहां तक कि उसने ठाकुर की मंदिर में जाना भी छोड़ दिया, एक दिन उसका पुराना मित्र, जो आठ वर्ष से तीर्थ यात्रा को गया हुआ था, उससे मिलने आय मूरत बोला, मित्र देखो, सर्व नास हो गया, अब मेरा जीना अकारत है, मैं नित्र परमात्मा से यही विंती करता हूँ, कि वह मुझे जल्दी इस मिरत्यू लोक से उठा ले, मैं अब किस आसा पर जी हूँ मित्र, मूरत, ऐसा मत कहूँ, परमेश्वर की इक्षा को हम नहीं जान सकती, वह जो करता है, ठीक करता है, उत्र का मर जाना और तुम्हारे जीते रहना विधाता के वस है, और कोई इसमें क्या कर सकता है, तुम्हारे सोख का मूल कारण यहाँ है, कि तुम अपने सुख में सुक मानते हो पराई सुक से सुखी नहीं होते मूरत तो मैं क्या करूँ मित्र परमातमा के निसकाम भक्ति करने से अंतह करण सुध होता है जब सब काम पर मेसर को अर्पन करके जीवन वेतीत करोगे तो तुम्हें परमानंद प्राप्त होगा मूरत चित इस्तिर करने का कोई उपाय तो बतलाईए मित्र, गीता, भक्त, माल, आदी ग्रंथों का सरवन, पठन, मनन किया करो ये ग्रंथ, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, चारों फलों को देने वाले हैं इनको पठना आरंब कर दो, चित को बड़ी सांती प्राप्त होगी मूरत ने इन ग्रंथों को पढ़ना आरंब किया थोड़े ही दिनों में इन पुस्तकों से उसे इतना प्रेम हो गया कि रात को बारह-बारह बजे तक गीता आदी पढ़ता और उसके उपदेशों पर विचार करता रहता था पहले तो वह सोते समय छोटे पुत्र को इस्वन करके रोया करता था अब सब भूल गया सदा पर मात्मा में लौलीन रहकर आनंद पूरवा का अपना जीवन बिताने लगा पहले इधर उधर बैट कर हसी ठटा भी कर लिया करता था पर अब वह समय व्यर्थ नक होता था या तो दुकान का काम करता या रामाय पढ़ता तात पर यह कि उसका जीवन सुधर गया एक रात रामाय पढ़ते पढ़ते उसे ये चौपाईयां मिली एक पिता के विपुल कुमारा हुई प्रथक गुण सील अचारा कोई पंडित को तापस ग्याता कोई धनवंत सूर कोई दाता कोई सरवग धर्मरत कोई सब पर पितही प्रीतिसम हुई अखिल विश्वया मम उपजाया सब पर मोही बराबर दाया मूरत पुस्तक रखकर मन में विचारने लगा कि जब ईश्वर सब प्राणियों पर दाया करते हैं तो क्या मुझे सभी पर दाया ना करनी चाहिए तद पस्चात सुदामा और सबरी की कथा पढ़कर उसके मन में यह भाव उत्पन हुआ कि क्या मुझे भी भगवान के दर्सन हो सकते हैं यह विचारते विचारते उसकी आँख लग गई बाहर से किसी ने पुकारा मूरत बोला मूरत देख याद रख मैं कल तुझे दर्सन दूँगा यह सुनकर वह दुकान से बाहर निकलाया वह कौन था वह चकित होकर कहने लगा यह सपन है अथवा जागरती कुछ पता न चला वह दुकान के भीतर जाकर सो गया दूसरे दिन प्राताकार उठा पूजा पाठ कर दुकान में आ भोजन बना मूरत अपने काम धंदे में लग गया परन्तु उसे रात वाली बात नहीं भूलती थी रात्री को पाला पढ़ने के कारण सडक पर बर्फ के धेर लग गयी थी मूरत अपनी धुन में बैठा था एतने में बर्फ हटाने को कोई कुली आया मूरत ने समझा कृष्ण चंद्र आते हैं आखें खोल कर देखा कि भूढ़ा लालू बर्फ हटाने आया है हस कर कहने लगा आवै भूढ़ा लालू और मैं समझू कृष्ण भगवान वाहरी बुद्धी लालू बर्फ हटाने लगा भूढ़ा आदमी था सीथ के कारण बर्फ ना हटा सका ठक कर बैठ गया और सीथ के मारे कापने लगा मूरत ने सोचा कि लालू को ठंड लग रही है इसे आग तपा दू मूरत लालू भईया यहां आओ तुम्हें ठंड सता रही है हाथ सेख लो लालू दुकान पर आकर धन्वाद करके हाथ सेखने लगा मूरत भाई कोई चिंता मत करो बर्फ मैं हटा देता हूँ तुम बूढे हो ऐसा ना हो कि ठंड खा जाओ लालू तुम क्या किसी की बाट देख रहे थे मूरत क्या कहूँ कहते हुए लज्जा आती है रात मैंने एक ऐसा स्वपने देखा है कि उसे भूल नहीं सकता भक्त माल पढ़ते पढ़ते मेरी आँक लग गई बाहर से किसी ने पोकारा मूरत मैं उठकर बैठ गया फिर सब्द हुआ मूरत मैं तुम्हें दरसन दूँगा बाहर जाकर देखता हूँ तो वहां कोई नहीं मैं भक्त माल में सुदामा और सब्री के चरित पढ़कर यह जान चुका हूँ कि भगवान ने प्रेम वस होकर किस प्रकार साधारन जीवों को दरसन दिये हैं वही अब भ्यास बना हुआ है बैठा कृष्ण चंद्र की राह देख रहा था कि तुम आ गए लालू जब तुम्हें भगवान से प्रेम है तो अवस्थ दरसन होंगे तुमने आग न दी होती तो मैं मर ही गया था मूरत वाः भई लालू यह बात ही क्या है इस दुकान को अपना घर समझो मैं सदयो तुम्हारी सेवा करने को तयार हूँ लालू धन्वात करके चल दिया उसके पीछे दो सिपाही आए उनके पीछे एक किसान आया फिर एक रोटी वाला आया सब अपनी राह चले गए फिर एक इस्त्री आई वह फटे पुराने वस्त्र पहने हुए थी उसकी गोद में एक बालक था दोनों सीथ के मारे काप रहे थे मूरत माई बाहर ठंड में क्यों खड़ी हो बालक को जाड़ा लग रहा है भीता राकर कपड़ा ओड़ लो सब्सक्री भीता राई मूरत ने उसे चूले के पास बिठाया और बालक को मिठाई दी मूरत माई तुम काउन हो इस्त्री माई एक सिपाही की इस्त्री हूँ आठ महिने से ना जाने कर्मचारियों ने मेरे पती को कहां भेज दिया है कुछ पता नहीं लगता गरभती होने पर मैं एक जगा रसोई का काम करने पर नवकर थी जियोही यह बाला कुत्पन हुआ उन्होंने इस भाई से कि दो जीवों को अन देना पड़ेगा मुझे निकाल दिया तीन महिने से मारी मारी फिरती हूँ कोई टहलनी नहीं रखता जो कुछ पास था सब बेचकर खा गई इधर साहु कारिन के पास जाती हूँ सायब नौकर रख ले मूरत तुम्हारे पास कोई उनी वस्त्र नहीं है इस्त्री वस्त्र कहां से हो छदाम भी तो पास नहीं मूरत यह लो लोई इसे ओढ़ लो इस्त्री भगवान तुम्हारा भला करे तुमने बड़ी दया की बालक सीथ के मारे मरा जाता था मूरत मैंने दया कुछ नहीं की स्री क्रिश्चन्द की एक्षा ही ऐसी है फिर मूरत ने इस्त्री को रात वाला स्वपन सुना जा इस्त्री क्या अच्राज है दरसन होने कोई असंभव तो नहीं इस्तिरी के चले जाने पर सेव बेचने वाली आई उसके सेव पर सेवों की टोकरी थी और पीट पर अनाच की गठरी टोकरी धर्ती पर रखकर खंबे का सहारा ले वह विस्राम करने लगी कि एक बालक टोकरी में से सेव उठा कर भागा सेव बाली ने दोल कर उसे पकड़ लिया और सिर के बाल खीच कर मारने लगी बालक बोला मैंने सेव नहीं उठाया मूरत ने उठकर बालक को छोड़ा दिया मूरत माई छमा कर बालक है सेव बाली यह बालक बड़ा उतपाती है मैं इसे दंड दिये बिना कभी न छोड़ूंगी मूरत माई जाने दे दया कर मैं इसे समझा दूंगा वह ऐसा काम फिर नहीं करेगा बुई ने बालक को छोड़ दिया वह भागना चाहता था कि मूरत ने उसे रोका और कहा बुई से अपना अपराद छमा कराओ और पृतिग्या करू कि चूरी नहीं करूगे मैंने आप तुम्हें सेव उठाते देखा है तुमने यह जूट क्यों खा बालक ने रोकर बुई से अपना अपराद छमा कराया अवर पृतिग्या की कि फिर जूट नहीं बोलूँगा इस पर मूरत ने उसे एक सेव मोल ले दिया बूई वाह वाह क्या कहना है इस प्रकार तो तुम गाउं के समस्त बालकों का सत्यानास कर डालोगे यह अच्छी सिक्षा है इस तरह तो सब लड़के सेर हो जाएंगे मूरत माई यह क्या कहिती हो बदला और दंड देना तो मनुस्यों का सवभाव है पर मात्मा का नहीं वह दयालू है यह दि इस बालक को एक सेव चुराने का कठिन दंड मिलना उचित है तो हमको हमारे अनंत पापों का क्या दंड मिलना चाहिए माई सुनो माई तुम्हें एक कहानी सुनाता हूँ एक कर्मचारी पर राजा के 10,000 रुपए आती थी उसके बहुत बिना करने पर राजा ने वह रिंड छोड़ दिया उस कर्मचारी की भी अपने सेवकों से 100,000 रुपए पावने थे वह उन्हें बड़ा कष्ट देने लगा उन्होंने बहुतेरा कहा कि हमारे पास पैसा नहीं, रिंड कहां से चुकावें कर्मचारी ने एक न सुनी, वे सब राजा के पास जाकर फर्यादी हुए राजा ने उसी दम कर्मचारी को कठिन दंड दिया तात्पर यहा कि हम जीवों पर दया नहीं करेंगे तो परमात्मा भी हम पर दया नहीं करेगा बुई यह सत्य है परंतु ऐसे बरताव से बालक बिगड़ जाते हैं मूरत कदापी नहीं बिगड़ते नहीं वरन सुधरते हैं बुई टोकरा उठा कर चलने लगी कि उसी बालक ने आकर विनाई की कि माई यह टोकरा तुम्हारे घर तक मैं पहुचा आता हूँ रात्री होने पर मूरत भोजन करने के बाद गीता पाठ कर रहा था कि उसकी आख जबकी और उसने यह द्रस से देखा मूरत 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 काउन हो मैं लालू इतना कहकर लालू हस्ता हुआ चला गया फिर आवाज आई मैं हूँ मूरत देखता है कि दिन वाले इस्तरी लोई और बालक को गोद में लिए सम्मुक आकर खड़ी हुई हसी और लोफ हो गई फिर सब्द सुनाई दिया मैं हूँ देखा कि सेव बेचने वाली और बालक हस्ते हस्ते सामने आई और अंतर ध्यान हो गई मूरत उठकर बाइठ गया उसे विश्वास हो गया कि क्रिष्ण चंद्र के दरसन हो गई कियों की प्राणी मात्र पर दया करना ही परमात्मा का दरसन करना है